नमस्कार, आप सबको नए साल की बहुत बहुत बधाई, शुभकामनाएं। नया साल 2024 आपके जीवन में बहुत सारी समृद्धि, बेहतर स्वास्थ्य और बहुत सारी उपलब्धि लेकर आए। 2024 में हम संसद के चुनाव को देखेंगे। हमारे देश की जो संसद है उसमें अलग-अलग जगह से लोग चुन कर जाएंगे और जिस देश के कामकाज को आगे बढ़ाएंगे। ये तो हुई बात 2024 के स्वागत हम करते हैं। 23 पीछे छूट रहा है। जब कोई चीज़ पीछे छूटती है तो किस तरह छूटती है। मेरे प्रिय कवि और पूरे देश दुनिया के मशहूर कवि विनोद कुमार शुक्ल का 1 जनवरी यानी आज जन्मदिन है। वे 88वें साल में प्रवेश कर रहे हैं। उनकी एक कविता है जो बहुत प्रसंगवश जाते हुए और आते हुए साल के लिए मैं कहना चाहता हूं कि जाते जाते छूटता रहेगा पीछे, जाते जाते छूटता रहेगा पीछे, जाते जाते बचा रहेगा आगे, जाते जाते कुछ भी नहीं बचेगा, तब जब सब कुछ पीछे बचा रहेगा और कुछ भी में सब कुछ होना बचा रहेगा। विनोद कुमार शुक्ल जो बात कहते हैं वो बहुत ही गंभीर है। उनकी अगर हम कविताओं को देखते हैं और अलग-अलग तरह की कविताएं हैं और जिस तरह से विनोद कुमार शुक्ल की कविताएं हैं, तो उनकी एक कविता है जो हमारे समय की बात इसी तरह की, जो कि हम एक आशावादी हैं। कई बार लोग कहते हैं कि हमारे पास क्या विश्वास है या हमारे पास ऐसा क्या भरोसा है कि हम किसी पे क्यों भरोसा करते हैं। तो हम अपने पूरे जीवन काल में बहुत चीज़ों पे भरोसा करते हैं। हम आने वाले कल पर भरोसा करते हैं, हम बहुत सारे सपने बुनते हैं, हम रेलवे में अपनी टिकट कराते हैं, हवाई जहाज़ में अपनी टिकट कराते हैं, हम बहुत सारी विवाह के लिए आने वाले समय में कार्यक्रम बनाते हैं, हम फसलें लगाते हैं और ये उम्मीद करते हैं कि फसल लहराएगी। हम बहुत सारा काम करते हैं और हमको भरोसा होता है। और ये भरोसा किस किस तरह से होता है, अगर मैं इसको विनोद कुमार शुक्ल की कविता के जरिए कहूँ तो ये इस तरह से मैं कह सकता हूँ कि हो इस हो रही है बारिश, इस हो रही बारिश की, इस हो रही बारिश की पहली बूंद कौन सी थी, इस हो रही बारिश की पहली बूंद कौन सी थी, कहाँ गिरी, यह कौन बताए। बारिश की बूंदों का गिरना बाकी है और कोई पर भरोसा है। बारिश की बूंदों का गिरना बाकी है और कोई पर भरोसा है। इस जंगल का पहला उगा पेड़ कौन सा है, इस जंगल का पहला उगा पेड़ कौन सा है, फिर दूसरा तीसरा सब गिना दें, इस पेड़ की पत्तियों में पहली उगी पत्ती कौन सी है? कुल कितनी पत्तियां हैं? पहला सवाल दुनिया का आखिर क्या था? पहला सवाल दुनिया का आखिर क्या था? उत्तर क्या उसका मिला? जो सही ना हो, पहला गलत उत्तर जरूर हुआ होगा, वह क्या है? पहली कौन सी भाषा का था पहला शब्द? पहली कौन सी भाषा का था पहला शब्द? फिर दूसरे तीसरे शब्दों का पहला वाक्य क्या था? क्या कहा गया होगा? जो पहले सुना वाक्य होगा और पहले लिखने वाले ने पहले पढ़ा होगा। विनोद कुमार शुक्ल बहुत आशावादी कवि हैं और जब हम नए साल का स्वागत करते हैं तो हमको लगता है कि हमको विनोद कुमार शुक्ल की कविताएं जो हैं वो कहीं ना कहीं उस उम्मीद में ले जाती हैं कि हताशा से एक व्यक्ति बैठ गया था, मैं व्यक्ति को नहीं उसकी हताशा को जानता था। मैंने हाथ बढ़ाया, वो मुझे नहीं जानता था पर मेरे हाथ बढ़ाने को जानता था। ऐसे कवि विनोद कुमार शुक्ल का आज जन्मदिन है, जो कहते हैं कि घर से दूर होकर अंतरिक्ष से देखना चाहिए दुनिया, तो दुनिया बहुत अच्छी लगेगी। और पृथ्वी पे अन्न जल की चिंता, घर में अन्न जल की चिंता होगी। तो ऐसे कवि विनोद कुमार शुक्ल का जन्मदिन है। हमें लगता है, मैं बार बार ये बात कहता हूं कि हम गर्वान्वित हैं कि वो छत्तीसगढ़ में हैं, रायपुर में हैं और देश दुनिया के वो बड़े कवि हैं और उनकी कविता, उनका लेखन हमें बार बार नई उम्मीद जगाता है और हमें एक नए तरह का उत्साह भरता है। जब देश दुनिया के लोग विनोद जी से मिलने आते हैं, विनोद जी अट्ठासीवें साल में प्रवेश कर रहे हैं, वो लगातार लिख रहे हैं। अब तक उनके छह संग्रह आ गए हैं और उनके दो संग्रह अप्रकाशित हैं। वो लगातार अट्ठासीवें साल में प्रवेश करते हुए भी बच्चों के लिए कविताएं लिख रहे हैं, बड़ों के लिए कविताएं रखने लिख रहे हैं, वो आदिवासियों की चिंता कर रहे हैं, वो छत्तीसगढ़ के आम जन की चिंता कर रहे हैं, वे वैश्विक दुनिया की चिंता कर रहे हैं। तो विनोद कुमार शुक्ल का लिखा मुझे लगता है कि जो हमारे बीच है और जो कुछ वो रच रहे हैं वो मुझे, हम समझते हैं कि हमारे समय का ऐसा दस्तावेज है जो हम कई हजारों साल तक जब याद करेंगे तो एक कवि अपने समय का अतिक्रमण भी करता है और वो अपनी उपस्थिति भी दर्ज कराता है। और जो अच्छा कवि होता है उसकी कविताएं हमें बार बार जब हम पढ़ते हैं तो उसके बहुत नए नए अर्थ खुलते हैं। तो विनोद जी की जितनी कविताएं मैं यहाँ कोट करूंगा वो बार बार अपने नए अर्थ को खोलेगी। तो जैसा मैं आपसे कह रहा था कि विनोद कुमार शुक्ल अट्ठासीवें जो उनका जन्मदिन हो रहा है वो एक जनवरी को आ, उनका अपना जन्मदिन है और हम सब लोग उनके जन्मदिन को आ, मनाते हैं। वो उनके हम दीर्घायु जीवन की कामना करते हैं। सत्ताईसवीं साल वो पूरा करके अट्ठाईसवीं साल में प्रवेश कर रहे हैं, इस अर्थ में कि वो हिंदी के सबसे सम्मानी बुजुर्ग कवि लेखक हैं।
विनोद कुमार शुक्ल आज जिस तरह से लेखन के क्षेत्र में निरंतर सक्रिय हैं और वह काफ़ी कुछ विस्मृत करने वाला है। उनके लेखन का क्षेत्र भी विविध और विपुल होता जा रहा है, जिसमें बहुत सारा लेखन बच्चों और किशोरों के लिए है। विनोद कुमार शुक्ल की जो कविताएं कहानियां हैं, उनके दो संग्रह अभी आना बाकी है। और विनोद जी से जब हम बात करते हैं या जब उनसे मिलते हैं तो हमको लगता है कि हम उनके पास से कुछ ज़्यादा हासिल करके आ, आ रहे हैं। जब उनसे उठते हैं उनके पास से तो हम अपने आप को बहुत संपन्न पाते हैं। उनके पाठकों की संख्या काफ़ी बड़ी है। हिंदी से बाहर भी उनको पढ़ने वाले, प्यार करने वाले असंख्य पाठकों का एक समूह है, जो कि उनके कविता संग्रह की प्रतीक्षा जो है जब आती है तो आतुरता से करता है। विनोद जी को बहुत सारे सिनेमा से जुड़े, साहित्य से जुड़े, देश विदेश के लोग उनको याद करते हैं। विनोद जी कहते हैं, मैं दुनिया के सारे सन्नाटों को सुनता हूँ, रात में जब नींद नहीं आती तो मैं मुक्तिबोध की तस्वीर के निकट जाकर बैठ जाता हूँ और इस तरह मुक्तिबोध को अपन अपने निकट पाता हूँ। विनोद कुमार शुक्ल जो हैं वो कहीं ना कहीं अपनी माँ, अपने चाचा, अपनी पत्नी हरिशंकर शुक्ल और मुक्तिबोध, इन सबसे प्रभावित हैं और बेहद वो जब उनको अपने साथ के लोगों को और ख़ास करके मुक्तिबोध को याद करते हैं तो भावुक हो जाते हैं। और मुक्तिबोध से राजनांदगांव में जब उनकी पहली मुलाकात हुई थी, जो उनके बड़े भाई ने कराई थी, तो वो मुक्तिबोध की के साथ जो अंधेरे में कविता है और उसके सारा राजनांदगांव जिस तरह उनकी बातों बातचीत में आता है, तो लगता है कि मुक्तिबोध के सानिध्य में उन्होंने जो कविताएं लिखी और उनकी पहली कविता जो है मुक्तिबोध ने ही छपने के लिए भिजवाई। तो लगातार अपनी माँ, जैसा मैं कह रहा था कि उनकी माँ रुक्मणी देवी, चाचा किशोरी लाल शुक्ल, जिनकी की असमय मृत्यु के पश्चात पूरे परिवार को जिन्होंने उनके आश्रय दिया था, विनोद जी की जो पत्नी है श्रीमती सुधा शुक्ल और हरिशंकर परसाई और मुक्तिबोध, ये इनसे कहीं ना कहीं वो लगातार उनका जुड़ाव रहा है। और वो अपनी बातचीत में परसाई को, मुक्तिबोध को कोट करना नहीं भूलते, उनके संस्मरण को अपने साथ वो जोड़ते हैं। और आ, उनको मुक्तिबोध ने एक चिट्ठी दी थी जब वो जबलपुर गए थे, चूँकि वो जबलपुर में एग्रीकल्चर कॉलेज में पढ़ते थे, तो उन्होंने हरिशंकर शुक्ल को चिट्ठी दी। चूँकि मुक्तिबोध की चिट्ठी थी इसलिए हरिशंकर परसाई ने जिस तरह उनको आ, बहुत अपना आत्मी बनाया, वो भी एक अद्भुत बातचीत है जो विनोद जी अक्सर करते हैं। एक लंबे Interview में मैंने जब उनसे बातचीत की तो उसमें उन्होंने ये बात कही। हम उनका एक छोटा Interview जो मुझे मैंने पिछले साल किया था, मैं उस Interview को आपके साथ साझा करता हूं। आप देखें कि किस तरह मुक्तिबोध जो है वो छात्र जीवन से जो उनके बड़े भाई थे संतोष शुक्ल जी, उनके साथ वो मुक्तिबोध से मिलते हैं। तो ये एक संस्मरण है जो विनोद जी आ, बताते हैं। मुझे लगता है मैं जब विनोद जी की बात करता हूँ और विनोद जी अट्ठासीवें साल में प्रवेश कर रहे हैं तो हम सब लोग जो साहित्य के लोग हैं, जो कला संस्कृति के लोग हैं, हम उनके दीर्घायु जीवन की कामना करते हैं। उनकी कुछ कविताएं मैं आपके सामने रखना चाहता हूं। और दरअसल विनोद जी, जब छत्तीसगढ़ की मैं बात करता हूं तो उनकी कविता बहुत लोगों को याद होगा, रायपुर बिलासपुर संभाग, जिसमें वो छत्तीसगढ़ के आम आदमी, छत्तीसगढ़ का आदमी कैसा है उसके बारे में वो जिस तरह की बात रखते हैं, तो एक छत्तीसगढ़िया आदमी की छवि किस तरह हो सकती है वो हम उसमें देखते हैं। साहित्य और अपने लेखन को लेकर विनोद कुमार शुक्ल का यह कथन की दुनिया के किसी भी बड़े कवि या लेखक के कथन की तरह ही है, जो अभी हाल ही में उन्होंने बातचीत में कहा कि आप जो लिख रहे हैं वह अपने लिए नहीं लिख रहे हैं, आप जो भी लिख रहे हैं वह सब कुछ बिखर जाएगा और बिखर कर सब कुछ पहुंच जाएगा। मेरा लिखा हुआ अगर बिखर कर सब तक नहीं पहुंचा तो मेरा लिखा हुआ एक पेड़ की तरह हो जाएगा जिसमें लोग मेरी छाया में सुस्ता सकेंगे। दरअसल विनोद जी जिस तरह के प्रतीक और जिस तरह की बात सादगी से करते हैं तो उनसे जब कोई मिलता है तो वो समझता है कि एक बड़ा कवि, जैसे कहते हैं कि कोई पेड़ के नीचे बैठ जाएगा, तो विनोद जी हमको एक पेड़ की तरह लगते हैं जहाँ पे हताशा से बैठा कोई व्यक्ति जो है उसको राहत मिलती है, उसको लगता है कि ये मेरा घर है। जो विनोद जी इस तरह की भी बात करते हैं कि जो मेरे घर कभी नहीं आएंगे वो मैं उनके घर जरूरी काम की तरह उनसे मिलने जाऊंगा। तो ये विनोद जी का अपना एक तरीका है देखने का पूरी दुनिया को। और विनोद जी की कविताएं जो हैं उसमें कहीं ना कहीं अलग अलग भाषाओं में, अभी उनका हिब्रू में इजराइल और फिलिस्तीन के युद्ध से आहत नागरिकों के बीच में अनुवाद हो रहा है, जिससे उनको लोगों को राहत मिलेगी। उनके कविता संग्रह अंग्रेजी में भी अनुवाद हुआ है। अमेरिका में अरविंद कृष्ण मल्होत्रा ने इस कार्य को किया है और कई जगह उनके जो कविता है वो अनुवादित हो रही हैं अलग अलग भाषाओं में। और अभी वो 2024 जो नया साल है हमारा, उसमें अमेरिका में वो किताब प्रकाशित होने जा रही है। तो विनोद जी लगातार बच्चों के लिए लिख रहे हैं। हम लोग उनसे बच्चों की कविताएं लेकर नाट्य मंचन कराते हैं। हम लगातार विनोद जी से बातचीत करते हैं और हम उम्मीद करते हैं कि विनोद जी दीर्घायु हों। तो विनोद जी की एक कविता जो है नज़र लागी राजा, ये अभी तक जिस तरह से इसको देखा जाना चाहिए था ये कविता नहीं देखी गई। तो चलिए जरा इस कविता को सुनते हैं कि विनोद कुमार शुक्ल नए तरह से किस तरह की कविता रच रहे हैं। नजर लागी राजा काले चश्मे में, अब तू यह चश्मा उतार दे, मैं बहुत सांवली हूं, काले चश्मे से मैं नहीं दिखूंगी। राजा चश्मा उतार दे और नजर मिला ले, अपने सांवलेपन में मैं अच्छी दिखूं, इसीलिए मैं तेज धूप में खड़ी हूं। काले चश्मे की बदली ने तुम्हारी आंखों को और मुझे सांवला ढक दिया है। काला चश्मा उतार के मुझे पूरा उधार दे और मुझे नजर लगा दे। सचमुच तू यह चश्मा उतार दे, मैं बहुत सांवली अंधेरी रात में तुमसे मिलना चाहती हूँ। तेरे काले चश्मे से पूर्णिमा का गोरा चांद भी नहीं दिखता होगा। धूप का चश्मा लगाने वाले चश्मा उतार दे। रात में कहीं धूप होती है? मुझे और धूप को देखे हुए तुम्हें बहुत दिन हो गए। मैं बहुत सांवली हूँ। काला चश्मा उतार कर केवल मुझे देखोगे तो लगेगा तुमने काला चश्मा नहीं उतारा। राजा, प्रेम का संसार बुझ गया। मेरी छाती चकमक पत्थर की तरह कठोर और गोल है। तुम्हारे हाथ भी चकमक पत्थर की तरह कठोर हैं। हाथों के आघात से जो चिंगारी पैदा होगी उसी से यह बुझता संसार प्रतीक्षा कर रहा है कि जल उठे और प्रेम की अग्नि को पा सके। परंतु राजा, मैंने तुम्हारे हृदय को पत्थर नहीं कहा। राजा, तुम्हारा काला चश्मा मैं क्यों चुराऊंगी? क्या तुम इसे पहने सो रहे हो? कई रातों से जगी तुम में जो मेरा मन बसा है तुम तक मुझे बुलाता है। चलते चलते तुम्हारी दूरी से थकी एक दिन तुम्हारे बिछोने पर तुम्हारे साथ सो जाऊंगी। तुम चश्मा पहने सोए रहे होगे और मैं तुमको चश्मा सहित चुरा लूंगी। राजा, तेरे काले चश्मे में मेरी नजर लगी है। अपनी अनदेखी देह का क्या करूं? मैं कैसे उजागर हूं कि केवल तुम मुझे देख सको? या तो चश्मा उतार कर फेंक दो। धूप में खड़ी मैं कोयला तुम्हारी देह की हवा को छू लेने से चिंगारी परच अंगार होकर दहक गई हूँ। देखो सूर्य बुझ गया है और मैं सुलग रही हूँ। चश्मा मत उतारो, जो गर्मी है वह मेरा ताप है। तुम अब चश्मा मत उतारना, मेरे ताप में बहुत तेज है धूप, जैसे तुम्हारी धूप में मेरी धूप निकलती है। राजा, काले चश्मे में मेरी नज़र लगी है, पर तुम्हारी धूप और ताप को मैं नहीं सह पाऊंगी। तुम काला चश्मा मुझे दे दो, मैं श्रृंगार करूंगी, हंसुली पैरी मुंदरी पहनूंगी, स्नो पाउडर लगाऊंगी, क्रीम गहने की तरह काला चश्मा पहनकर तुमको रिझा लूंगी। तुम मेरे लिए मड़ई मेले से एक काला चश्मा खरीद लाना, हम दोनों काला चश्मा लगाए मेला घूमेंगे, फोटो खिंचाएंगे पर्दे के हवाई जहाज के साथ, जिसमें दोनों काला चश्मा लगाए सूरज तक उड़ेंगे। तो विनोद कुमार शुक्ल की ये कविता जो है, छत्तीसगढ़ को जो जानते हैं वो देखते हैं कि यहाँ बहुत सारे युवक युवती चश्मा लगाए और ख़ास करके युवक जो है वो चश्मा लगाए घूमते हैं और कई बार हम देखते हैं कि रात में भी लोग चश्मा लगाए रखते हैं। तो ये विनोद कुमार शुक्ल यहाँ के जनजीवन से बहुत नज़दीक से वाकिफ़ हैं और वो यहाँ के आदिवासी जनजीवन पर आ, लिखते हैं। विनोद कुमार शुक्ल की एक कविता है कि आदिवासी नाचते दिखते नहीं, आदिवासी नाचते दिखते नहीं, नचाए जाते दिखते हैं। जो उनका घर है उसमें वे रहते नहीं, वे दिखाने के घर हैं। उनका जो चूल्हा जल रहा है वो यह उन्होंने नहीं जलाया, जलता हुआ चूल्हा दिखाने का है। जो कुछ दिखता है वह दिखाने से दिखता है और जो नहीं दिख रहा है छुपाने से नहीं दिख रहा। नहीं देख सकने वाले अंधे लोगों के लिए शहर में जंगल की प्रदर्शनी लगी है। विनोद कुमार शुक्ल बहुत बारीकी से, आप विनोद कुमार शुक्ल की कविता को पढ़ो तो उसमें क्रांतिकारिता, एक जो कुछ हमारे समाज में जो कुछ घटित हो रहा है और जिस तरह का दिखावापन है, जिस तरह आदिवासी संस्कृति की हम बात करते हैं, जिस तरह हम गरीब जन की बात करते हैं, तो विनोद कुमार शुक्ल अपनी कविता में बहुत ही बारीकी से उन चीज़ों को लाते हैं। और जब हम कविता का कई बार पाठ करते हैं तो हमको लगता है कि विनोद कुमार शुक्ल की कविता जो है वो हमें आदिवासी जब नाचते नहीं दिखते तो हम समझ जाते हैं कि वह क्या हकीकत का बयान कर रहे हैं। विनोद कुमार शुक्ल की एक और कविता प्रसंगवश मैं यहाँ पर कहना चाहता हूँ कि सुबह है, जीवन पर्यंत की सुबह है। इस आजीवन सुबह के सुबह सुबह में उस बूढ़ी कोचनीन से भाजी ही खरीदना जिसमें मोल भाव नहीं करता मैं। उस बूढ़ी कोचनीन से भाजी ही खरीदना जिससे मोल भाव नहीं करता मैं, जो पालक रुपया के दस जुड़ी कहती है और गिनते समय बारह देती है। मैं दो जूड़ी लेने से इनकार करता हूं कि दाई ज्यादा है, तो गुस्सा होकर नहीं बेचना कहकर, वह नहीं बेचना है कहकर सब पालक वापस लेने को कहती है। हार कर ठगा हुआ दस के बदले बारह जूड़ी लेता हूं। ये छत्तीसगढ़ है और इस छत्तीसगढ़ में अगर हम सब्जी लेने जाते हैं और किसी बूढ़ी माँ से सब्जी लेते हैं तो वो हमको पता चल जाता है कि दरअसल हम नहीं ठगा रहे हैं, वो हमको दस की जगह बारह जूड़ी दे रही है। और यही छत्तीसगढ़ का आ, कहना चाहिए कि सौंदर्य है, जिसको हम कहते हैं कि छत्तीसगढ़िया सबले बढ़िया या छत्तीसगढ़ का आदमी सबसे आ, अलग होता है। जो फिर एक विनोद जी की कविता मैं और कहना चाहता हूँ। कल जो बड़ा पत्थर बीच सड़क पे पड़ा था, कल पत्थर को दरकिनार कर आवाज आई थी, उस दरकिनार से आज ठोकर खाकर गिर पड़ा। मुझे दरकिनार कर आवाज आई थी। इतनी सी दिनचर्या के इतनी सी दिनचर्या के संध्या के पाँच बजे तो संध्या के पाँच बजे को दरकिनार कर साढ़े पाँच बजे दिनों को दरकिनार कर दिन बीते, जाने को दरकिनार कर लौटे, लौटने को दरकिनार कर जा रहे हैं, चिल्लाने को दरकिनार कर चुप रहे। विनोद जी, मैं जैसा बार बार कह रहा हूँ कि विनोद जी हमारे समय के बड़े कवि हैं, उनकी कविताएं देश दुनिया में जानी जाती हैं। जो लोग मंची कविताओं को जानते हैं, मंच के कवियों को जानते हैं, वो कई बार चुटकुलों को कविता समझते हैं। और ये हमारे समय का दुर्भाग्य है कि जो मीडियाकार हैं, जो लोग पढ़ते लिखते नहीं हैं, जिनके पास गंभीरता नहीं है, वो हो सकता है कि आज वो मंचों पे छाए हों, पर जब कालांतर में जब साहित्य रचा जाएगा, साहित्य की बात होगी, तो निश्चित रूप से जब बात होगी निराला की, मुक्तिबोध की, परसाई की, कबीर की, तुलसीदास की, तो फिर विनोद कुमार शुक्ल जैसे कवियों की भी बात होगी जो इतिहास में हमेशा जीवित रहेंगे। विनोद कुमार से उसके मिलना, उनसे बात करना, उनके निकट जाना हम सबको अच्छा लगता है। विनोद जी अट्ठासीवीं साल में प्रवेश कर रहे हैं, वो दीर्घायु हों, हम यही कामना करते हैं। नमस्कार।